अमिज जी आपको News 18 Network को ये exclusive interview देने का बहुत बहुत धन्यवाद हम आपके शहर में हैं, आपकी constituency गांधी नगर में हैं, साबर मती रिवर फ्रेंट में हैं शुरुआत करते हैं, अगर आप पहले दो phases को देखें और इसकी चर्चा काफी चल रही है कि वोटर टर्न आउट थोड़ा लो रहा है, कुछ-कुछ स्टेट्स में 5-6 पर प्रतिशत भी नीचे रहा है वोटर टर्न आउट, तो 400 पार का आपका नारा है, 370 भारती जन्ता पार्टी, तो क्या गाड़ी पट्री पे है, कहीं ऐसा तो नहीं कि कुछ रेल पट्री पे है, आ बहुत सारे कारण है, 12 साल के बाद, मत्याता सूठी का सुधिकर्म हुआ है, दूसरा कारण है कि सामने से कोई लड़ाई ही नहीं, जिसके कारण टर्न आउट पर एक प्रकार से इफेक्ट होता है, मगर हमारी पार्टी की टीम ने, मैंने स्वयम, बहुत डिटेल एनालिसिस किया है, हम दो चरण में 100 पार करकर, 100 से भी कई अधिक सिटे, जीत के साथ आगे बढ़ रहे हैं, तीसरे चरण में, तो मुझे 400 पार के लक्स में कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ती है, पहले शुरुवात करते हैं हम जी, मुद्दों पर, कौन से ऐसे मुद्दे हैं ज सबसे पहले इस देश में से आतंकवाद और नकसलवाद, यह दो ऐसी समस्याएं थी, जो कई दसकों से देश के लोकतंत्र के लिए और देश के डेवलप्मेंट के लिए नासुरु बनी हुई थी, नरेंद्र मोदी जी ने दस साल के इंदर लगभग लगभग आतंकवाद स सत प्रतिसत निजाज पाई है, और नकसलवाद से आप कह सकते हैं, 95 प्रतिसत तक इसको समाप्त कर गया है, आज बिहार, जारखन, मद्यपदेश, ओरिशा, तेलंगाना, आंद्रपदेश, महराष्ट, इस सात राज्यों में से नकसलवाद पूर्ण रूप से समाप्त हो च चार जिलों में बचा है, वहाँ पर भी अब भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनी है, और विगत तीन महिनों के अंदर ही लगबख सो नकसलवादी मारे गए, मुझे पुरा विश्वास है मोदी जी के तीसरी बार प्रदानमंत्री बनने के बाद, एकाद दो साल में ही दे देश की एकोनोमी सब दुरूष्टी से चर्मराई हुई थी, पॉलिसी बनती ही नहीं थी, उत्पादन की घतिविद्या बड़ी मंद पड़ गई थी, निर्याद वंधे मुव घिर रहा था, देश की सारी सारवजनिक बैंकों की बैंकों की बैलेंसीट भी न बन पाए, अ और कुल मिला कर बजेट के 16 के 16 पेरामिरेटर्स नेगेटिव दिखाई पर देथे, दस ही साल में मोदी जी ने एच परिद्रुष्य को पूर्ण तयाब बडला है, सेर बजार अज आसमान को छूरा है, एफ आई आई के सेलिंग के बाद भी भारतिय मिच्चुल फंडों न बाजार को ताकत दी है, PLI स्कीम के कारण और एक मजबूत इको सिस्टिम के कारण, भारत फैवरेट डेस्टिनेशन मैनुफेक्चर के लिए पूरी दुनिया में बना है, हमारे बच्चे स्टार्ट अप हरोज रजिस्टर कर रहे हैं, हमारी कंपनिया हरोज पेटर्न रजि बहुत अच्छी बन चुकी है, इंडस्टियल ग्रोथ के जितने भी पेरामिटर्स हैं, वो 25 साल के टॉप मोस्ट मार्किंग पर हैं, एक्सपोर्ट रेकोर्ड तोड़कर आगे ही बढ़ता जा रहा है, इसी प्रकार से फीचर में जो कुछ क्षेत्र आने वाले 25 सालों तक दुनिया भर की एकोनोमी को ड्राइव करने वाले हैं, वो सभी क्षेत्रों में भारत आज पायोनियर बन चुका है, जैसे ग्रीन हाइड्रोजन मैनिफेक्टरिंग ठोड़े लेट है, मगर सेमी कंड़क्टर, इलेक्ट्रिकल मोटर वेहिकल, बैटरी का उत्पादन, अंतर करने वाले 25 साल तक दुनिया की एकोनोमी की दिशा और दसाताई करने वाले हैं, वहां आज भारत एक मजबूत फांडेशन डाल चुका है, और ये फांडेशन पर एक बड़ी इमारत होनी है, तो एकोनोमी भी सुद्री है, सुरक्षित भी हुआ है, देश ग्यारवे नंब मेर का इर्थ तंतर था पांचंण नंबर का अर्थ तंतर बना हैं, घांघ हो या सहर, जंगल हो या रगीस्तान, सागर किनारा हो या सेहर हो, हर जगे इंफ्रस्ट्रłości kleiner के देवलोप्मेंट के काम हो रहे हैं, आज 10 लाइक करोड का इंफ्रेस्ट्रीक्चर का खर्चा भारत के बजेट में आम बात बन चुका है जी एश्टी कलेक्शन और डाइरेक्ट टेक्स कलेक्शन अपने सारे रेकोर्ड स्वयम ही तोड़ते जा रहे हैं देश के अंदर सिमाओं को करने का काम भी नरेंद्र मोध洗ल ने बहुत अच्छी तरीके से किया है जनता में भारत का भविश्य उज्वल है इस प्रकार के विश्वास का निर्मान करने की नेदैरी जीम्मेडारी है नरेंद्र मोदी जी को इसमें बहुत अच्छे तरीके से सफलता मिली है और पूरे 130 करोड लोग हम विश्व में सर्वप्रथम बन सकते हैं यह आत्म विश्वास के साथ आगे बढ़ रहे हैं। अंदर आमुल्चुल परिवर्तन करना हो है। हर क्षेत्र के अंदर यह 10 साल स्वर्णेम अक्सरों से लिखे जाने वाले 10 साल है। जनता भी यह फिल कर रही है कि कोरोना जैसी महामारी को इतने अच्छे तरीके से लड़ा जा सका वो केवल और केवल नरेंद्र मोदी जी का न पहनों से सरकार economy की बात कर रही थी, development की बात कर रही थी, जो चीज़ें भी आपने बताई इसकी बात करके जनता के बीच जा रही थी। पहले पहले चरण के बाद यह देखा गया कि थोड़ा यह तुष्टिकरल की ओर मुला, थोड़ा हिंदू-मुसल्मान हुआ, आप लो है कि हमारे खिलाब जो चुनाव लड़े इनकी मनसाओं को हम उजागर करें, आप मुझे बताइए इस जमाने में कोई भी पॉलिटिकल पार्टी परस्नल लॉज की बात कर सकती है क्या, क्या देश सरिया के अधार पर चलेगा, एक और हम हमारे गोशना पत्र के अंदर, संक कॉंग्रेश पार्टी को जवाब देना चाहे बहुत मैं, तो पुर्वुद्दा है. इसलिए आप कह रहे हैं, ढूस्लियूजम लिग की चाफ है? बिल्कुल मुश्लिम लिग की चाफ. यहीं तर्ख है कि मुश्लिम लिग की चाफ? आप मुझे बताइए, वह कह रहे हैं कि ये देश के contracts minority को प्रियुटी देंगे, contracts first lowest कौन है, पास्लगे क्या है काम करने की समता है या नहीं है, इसके आधार पर निर्धारित होँगे या contractor के धर्म के आधार पर निर्धारित, किस तरह से देश चलाना जाने देश की जनता को इसको सोतना पड़ेगा, बहुत समय के बाद देश तुरुष्ट्री करन की रादनिती से नरेंद्र मोदी जी बाहर निकाल कर रहा है यह फिर से उसी दिशा में ले जा रहे हैं क्योंकि कॉंग्रेस जीतने का आत्मईश्वास घमा चुकी है प्रधान मंत्री जी ने उस रैली में ये भी कहा कि सबके सबकी जमापूदी पूजी को चेक करके वेल्थ को रीडिस्ट्रिब्यूट किया जाएगा और वेल्थ रीडिस्ट्रिब्यूट करके मुसलमानों और घुस्ट पैटियों को दिया जाएगा यह कहां से आता है यह वह माइनोरिटी में भी मुसलमानों का अब जब बैल के डिस्ट्रूइट करने की बात आती है तो संसाधन से ही होगी सरकार उसको लोगों की संपती को लेकर डिस्ट्रूइट करेगी और मैं कहता हूं कि अगर सच नहीं है तो कांग्रेस पार्टी बता है इसका मतलब क्या है दिए नहीं कि राहुल गाणि ने साफ-साफ कहा हैं कि अगर जो है वह लोग सरकार बनाएंगे तो एक नेशन में नेशनवाइद एक्सरे होगा एक्सरे होगा जिससे कि socio-economic status लोगों का पता किया जाएगा किस वर्क किस जातिक पास कितनी कितना धन है इंस्टिटूशन में कितनी भागेदारी है और उसे साब से redistribution होगा तो इस साब से redistribution में इनकी प्राविटी तए है कि वह कहते हैं इनिक्वालिटी को खतम करने का यही तरीका है वो उनकी समझ है मुझे लगता है इतनी पुरानी पार्टी ने अपना कि मैनिफेस्टो माइनोरिटी और एक्स्ट्रीम लेप्ट आइडियोलोजी वाले लोगों को आउट्सोर्स किया है तो जो मंगल सूत्र की बात है वो वो कहां से आती है वो इसी इसी का एक स्वाभाई कूप से जब वैल्थ आती है तो सारी चीज़े इंक्लूड होती है तो त्रीधन हो गया लोगों के पास जो जित्ति वीड़ा पुंजी है वो होगी प्रॉपर्टी टैक्स की बात की थी साम पट्रोड़ा जी ने उसको आप कैसे देखते हैं देखे मुझे लगता है कि साम पित्रोड़ा एक आईवरी टावर में जी रहे ह इनको पिस देश के संसकार इस देश की चंटा का मूड री देश की परंपरा उसे कौई लेंदे तो आप कभी नहीं लाएंगे इसको इन हरेटेंस टैक्स को विरासत टैक्स कभी नहीं हमने हमारा संकल पत्र जंता के सामने पारदर सिट्टिक के साथ रख दिया इसमें सारी बात हैं कुछ छिपार कर नहीं करेंगे एक और बात जो है जो चर्चा में है इस वक्त वो यह है कि मैनिफेस्टों को कॉंग्रेस के देखते वे आप लोग कह रहे हैं कि यह OBC कराषि और लुझ की सरकार थी रहात और गरनाटक के सारे मुसल्मान को बेकवर्ड बना दिया कि इसका सरवे ना को कमिशन बना धर्म के आदार पर सारे लोगो को बैकवर्ड गोशित kे दिया और उनको रिजर्वेशन भी दिया अब रिजर्वेशन जो कटा वो बीसी का ही कटा है इसी तरह से अंद्रप्रदेश में संयुक्ता अंद्र में जब उनकी सरकार थी मुसल्मानों को रिजर्वेशन दे दिया तो किसका कट्टा है एस्ट्री एसी ओबीसी का ही कट्टा है प्रद्गेशन से बात निटी का स्टर पोन टरीके से राहूल गांधी है इसारल-फैंश कर ददेना बह्म कर देना बोलने नहीं देना डीबेट में इस्टा नहीं लेना और बाहर निकलकर प्रेस करने कि सि Kom Hybrid अले कि हम आपNowai देश की जनता को, देश की जनता इस सब नहीं जानती है, देश की जनता इस सब चीजे बहुत अच्छे तरीके से जाती है, लोग तंत्र में healthy debate होनी चाहिए, और आप लोग भी उनको कुछ नहीं पूछते हो, आप लोग उनको भी पूछना चाहिए, वगर आप लोग सवाल ह में ही पूछते हूं उनको नहीं पूछते हैं जरूर उनसे भी पूछ रहे हैं हम लोग हमारी टीम लगी हुई है एक बात जो है कास सेंसर्स की है इसी से जड़ा हुआ सवाल है कास सेंसर्स की है उसके बारे में वो बात करते रहते हैं कहते हैं जितनी आबादी उतना हक इसको को वो बोल रहे हैं इनकी मनसा नहीं है इस देश में पिछड़ा वर्ग विरोधी कोई पार्टी है तो एक मात्र पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी काका साहिब कालेलकर कमिशन को इन्होंने सालों तक उपनी नहीं किया मंदल कमिशन को दबा कर रखा सेंट्रल के कमिशन लागू हो रहा था विपक्स के नेता के रूप में राजीव गांदी ने दो गंटे का विरोध का भासन करा है राहूल गांदी ने जरा वो भासन पढ़ लेना चाहिए और हमने तो देश को सबसे सफल प्रदानमंत्री पीछड़ा वर्क से और घरीब के घर से पैद करेंगे उसके बाद फिर OBC SC ST के जो है रेजर्वेशन के संग आप लोग कुछ वो बदलाव करेंगे देखे राहूल दी हमारे पास दस साल से बहुमत है समविदान बदलने की क्षमता नरेंद्र मोदी जी को दस साल से इस देश की जनता ने दी है हमने क्या किया दस साल हमन करने में कि यूशी सी लाने में कि अंग्रेजों के कानून बदलने में किया कि कश्मीर के अंदर सांती करने में कि हमारे पास दस साल से अधिकार है राहूल गांदी का एक रूल है जूट बोलो जोर से बोलो और बार-बार बोलो वो रूल को वो फॉलो कर रहे हैं आपको ल प्रप्त की है, ओस में सिक्यूरिटी की बात की तो मैं थोड़ा सा इस पर भी बात करना चांगा कि आपने का है कि आभी जए वह लोगों ने बहुत क्या कहते हैं त्योंति क्राकट्स कहुती की है देखिए तुलसिदाजी ने रामचरित मानस में क्या है कि जिसका खराब समय होता है प्रभू राम सबसे पहले इनकी मती हर लिते हैं कॉंग्रेशियों के साथ 20 साइद यही समय आ गया है हमारे जवान अपनी जयान जोखिन में डाल कर घने जंगलों के अंदर ओपरेशन कर कर नक्सल को मारते हैं और साथ कि हमारा किड़र मारा गया है और कंग्रेश पार्टी कहते हैं यह फेक इनकाउंटर है बगवान ही बचाए बगवान भी साइद नहीं बचा सकता आपके पिछले कारिकाल में आप लोगों ने काफी बड़े काम किये आपने आर्टिकल 370 को रद किया आपने किया क्रिमिनल प्रोसीजर लौ लाए आपने तमाम इस तरह के बड़े काम किये पर अगर आज आप उपोजेशन को देखें तो काफी ऑपोजेशन वाले कहते हैं कि जो है यह जो 370 को वह वापस लाएंगे कहते हैं कि हम इंप्लिमेंट नहीं होने देंगा और सारे बड़े न अना है ना 370 को वापीस आना है ना उनको सत्ता में आना है ना उनको भी मालूम है मगर वो माइनोरिटी एप इसमेंट करकर माइनोरिटी के वोड अंकीत करना चाहते है मैं मात्र कारण से जुट फेला रहे हैं मैं इस इंटर्यू में देश की जनता को आपके माध्यम से बत तक है, 370 फिर से नहीं आ सकता, CA समाप्त नहीं हो सकता, अब यह इतियास का हिस्सा बन चुका है, 370 और CA वास्तविक्ता बन चुका है। सिर्फ आप इसको जल्दी बाजी में इंप्लिमेंट कर दिया कि इससे कुछ नागरिक्ता भी लोगों को मिलेगी। और यह कब तक पॉसिबल होगा, इसका क्या टाइम फ्रेम है। इसको आप कैसे देखते हैं, यह वोट कहीं ना कहीं, आप लोग अपना अपना वोट साद रहे हैं। यूनिफर्म सिविल कोड लागू, मुझे लगता ही उची समय आ गया है। और यह आज से हम नहीं कह रहे हैं। हमारी पार्टी बनी इसके पहले गोशना पत्र में था कि देश में धर्म के आधार पर कानूम नहीं होना चाहिए। अगर इस पंथर निर्पेक्स है तो धर्म के आधार पर कानूम कैसे हो सकते हैं। नहीं होने चाहिए। इसके आधार पर ही साथ उनका गोशना पत्र बना है। सलमान खुर्सित जी ने गोशना पत्र ऐसा क्यूं बना इसका रहस्या ही खोल दिया है। वह फिर से करना चाहते हैं। उनको मालूम नहीं है देश की जनता जागरूख हो गई। आपकी एपीस्मेंट की पॉलिसी अब इसलिए सफल नहीं होगी। कि एपीस्मेंट जब आप करते हो तो दूसरा वर्ग जागरूथी के साथ काउंटर प्रोडक्टिव रूप से लामबंद होता है। अब यह सफल नहीं होगी। इधर बीच घुसपैठियों की बात हो रही है। आप आपने C.A. इंप्लेमेंट किया। मैनिफेस्टों में एनर्सी की कोई चर्चा नहीं है। ऐसा क्यों। दिखे, C.A. का इंप्लेमेंटेंटेंशन कोविड के करन लेट हुआ है। और हम मानते हैं कि पहले C.A. को जमिन पर उतारना चाहिए। वो प्रक्रियाब चल रही है। और जहां तक गुस्पेट का सवाल है। अब देश की एक ही राजे से गुस्पेट हो रही है। बंगाल से। क्योंकि ममताब एनर्जी की सरकार का उस पर वरद हसते है। वो घुस्पेटियों में अपनी वाट बेंक देख रही है। उनको घुस्पेट में राष्ट्रिय सुरक्सा खत्रे में है वो नहीं दिखाई पड़ता है। उनको लगता है कि मेरे वाट बढ़ रहे है। नकेवल बंगाल समगर देश के लिए एक बहुत खतरनाक सोच है। मैं बंगाल की जनता को रदय से अपील करना चाहता हूं कि इस बार भारतिय जनता पार्टी को सफल बनाएए। इसके बाद वहां भाजपा सरकार बनाएए हम ऐसी बॉर्डर बनाएगे कि परिंदा भी पेर नहीं मार पाएगा। इसलिए का दम खम से वो विरोध भी कर रही है। इसलिए वो कर रही है कि जो है कभी इंप्लिमेंट नहीं होने देंगे। उनको मालूम नहीं है नागरिक्ता सेंटरल सब्जेक्ट इसमें स्टेट को कुछ करना ही नहीं है। साथ मालूम है मगर माइनोरिटी को गुम्रा करने के लिए वो बोल नहीं। अमिर जी 22 जनवरी को राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हुई यह आपका एक बहुत बड़ा वादा था जो आपने निभाया। मगर ऑपोजिशन यह कहती है कि आज इस चुनाव में आप राम के नाम पर वोट मान रहें। देखे राम के नाम पर तो वोट तब मिलता था जब मंदिर नहीं बना था और हम कहते थे हम बनाएंगे। हमने तो वोट लेने का कारानी समाप कर दिया। ओपोजिशन को चिंता इसलिए है और पुरा देश उनसे नाराज इसलिए है। कि जब राम मंदिर बना सांती पुर्वक तरके से बना समवेधानिक रूप से बना और प्रान परतिश्चा हो रही थी। इन्होंने प्रान परतिश्चा का बहिस्कार किया। माइनोरिटी के डर से वो प्रभुष्री राम की प्रान प्रतिष्टा में नहीं गए इसलिए पुदा देश उनसे नाराज है हमने कभी यह नहीं कहा कि राम मंदिर बनाया इसलिए हमें बहुत दी गिए अगर पुड़े देश की जनता जानती है सतर साल से लोग अटका कर रखे थे मोदी जी ने पांची साल में केश भी जीता भुमी पूजन भी किया और प्रान प्रतिष्टा भी करती है और अध्भव्य राम मंदीर समग्र देश को अलहादीत करने वाला राम मंदीर बनाया अभी जी एक आखरी सवाल हिंदू मुसल्मान की जो चर्चा रही है उस पर मुझे आपसे पूछना है प्रधान मंत्री ने पिछले साल एक साल पहले पासमंदा मुसल्मानों को एक आउटरीज भी किया उनके बारे में बातचीत भी की उनके बारे में वो सोचते भी काफी ह एक तरफ ये बात हो रही है और एक तरफ ये इसमें contradiction नहीं है जरा भी नहीं, प्रदान मंत्री जी ने सिर्फ पसमंदा मुसलमानों को आउट रित नहीं किया है, ट्राइबल्स को भी किया है, दलीत को भी किया है, पीछड़ा वर्क को भी किया है, गरीबों को किया है, किसानों को किया है, मात्रु सक्ति को महिलाओं को किया है, युवाओं मुझे इसमें कोई अंतर विरोध नहीं दिखाई पड़ता माहौल चुनाव का है और आप हमारे साथ हैं आपके प्रेडिक्शन जो है बहुत दिनों तक बात करते हैं लोग कि अमित जी ने पहले ये बोला था ये सही हुआ तो कुछ स्टेट्स पर जाते हैं गुजरात में है आपके साथ तो गुजरात से शुरुवात करते हैं पिछले दो चुनाओं से 26 में 26 सीटें आ रही है क्या इस बार है ट्रिक करने की आपको पूरी उमीद है निश्चित रूप से गुजरात में हम 26 की 26 सीटे निटेंगे और मार्जिन भी सब सिट पर हमारे 19 के चुनाओं से ज्यादे होगी कुछ ये बात चल रही थी कि शक्त्रिय जो है वो थोड़ा सा रूठे हुए हैं आप लोगों से हम बरोबर समवाद कर रहे हैं उनसे मुझे पुरा भरोसा है सब चीजे अपनी जगे पर ठीक होगी हम 26 की 26 सीटे भी जीतेंगे और हमारे मार्जिन्स में भी बड़ोती होगी करनाटका की ओर चलते हैं करनाटक का चुनाव आपके लिए बहुत अहम है पिछली बार आप लोगों की वहाँ बड़ी जीत हुई थी स्टेट असेमिली इलेक्शन्स में आपकी हार भी हुई है हाल फिलाल में तो ऐसे में आप करनाटका को कैसे देखते हैं खास करके अभी एक बहुत रवन्ना जी का आज आपने उस पर प्रेस कांफरेंस में आपने बयान भी दिया है तो आप जो प्रतारित महिलाएं हैं जो उसको आप कैसे देखते हैं क्या क्योंकि वो आपके वहां पे सदस्य हैं आपका वहां उसे अलाइंस है तो आपको यह अलाइंस के प्रेशर में आ जाएंगे क्या कठोर कदम उठाएंगे आप मैंने आज सुबह ही भारतिये जनता पार्टी का रूख स्पष्ट कर दिया है कठोर से कठोर कदम उठाने चाहिए मगर प्रियंका जी और राहुल जी यह कह रहे है कदम क्यों उठाए नहीं जा रहे हैं साइद उनको मालूम ही नहीं यह पोजिशन स्टेट का लोई एन ओडर स्टेट गवर्मेंट को समालना होता है और वहां उनकी सरकार है कदम उनको उठाना है हमें ने उठाना है परन्तु भारतिये जनता पार्टी इस घटना की घोर निंदा करती है और किसी भी हालत में कोई भी हो इसको सहन नहीं किया जा सकता और कठ जरत सरकार के विमेन कमिसन ने आज करना टक स्टेट गवर्मेंट को नोटिस बिन कल दिया है। तो अलायंस का कोई प्रशर नहीं है कोई उसके दबाव में आप कभी नहीं आएंगे इस मामले में। ना हम पर दबाव हैं ना हम दबाव में आएंगे। एक और कांड हुआ था नेहा हिरमत के वाला किस्सा जिसकों की एक लव जिहाद का कलर मिला है। कलर नहीं भई। इपक का मामला ही लव जिहाद का है। यही मैं आपसे जानना चाहता था इस पर अगर आप कुछ बता सके। क्योंकि सीम और होम मिनिस्टर ने कहा है यह पर्सनल मामला है। वो अपनी माइनोरिटी वाट बेंक के कारण ऐसा कह रहे हैं। मुझे एक बात बताईए। बच्ची को किसी भी बच्ची को कॉलेज में सुरक्षा केमपर्स में मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए। इस तरह से हत्या होती है और उसको पर्सनल मामला बताकर इस सामाजिक दूसर्ण से आप नजरे चुरा रहे हैं। केवल वाट बेंक के लिए। उनको तो बंबलास्ट होता है वो भी गैस सिलिंडर का ब्लास्ट लगता है। जब नाइए जाच लेती है तो पुरा पकड़ा जाता है। बेंगलूर में दस साल से बंबलास्ट नहीं हुए थे। इनकी सरकाराई SDPI का समर्थन उगलिया और अब बंबलास्ट होनने लगे। अपनी वाट बेंक की पोलिटिक्स के कारण कितने नीचे जाएंगे। देश की सुरक्सा, बेंगलूर की सुरक्सा, करनाटक की सुरक्सा, इसको भी कॉंग्रेस पार्टी ताक पर रख रहे है। इसे माहौल में जिसके बारे में हम लोगों ने अभी चर्चा की कितनी सीटे देते हैं आप करनाटक में भारती जनता पार्टी और उसके गड़बंदन को। देखिए अभी एक चुना होना बाकी है, मगर मुझे लगता है कि कम और बेस हम हमारी पोजीशन को बरकरा रखें जितनी सीटे पहली थे उतनी ही आपकी इस बार भी रहेंगी, ये तो मतलब बड़ा बयान है आपका, महराश्ट की और चलते हैं, महराश्ट में एक अमिजी अजीब सी खिचड़ी बनी हुई है, दो दल टूटे है, एक तुकड़ा आपके साथ है, एक तुकड़ा उधर है ये कहता है हमारा ओरिजिनल है, वो कहता है हमारा ओरिजिनल टुकड़ा है, मगर ऐसे में क्या आपको लगता है कि उधव और शारत पावार जी के लिए कुछ सिंपथी बगर थोड़ी वहां हो सकती है, देखिए महराश्ट की जनता मोधी जी के साथ है, जो मोधी जी के एक राहूल बाबा, सरत पवार, ममता जी, स्तालिन, तेजस्वी यादव, लालु यादव, इनके नेत्रूतों में इंडिय अलाइंस है, जिसका कोई निता ही नहीं है, अब देश की जनता ने ताई करना है कि किस व्यक्ति को चुनना है, एक और बारा लाग करोड के गपले गोटाले ब्रष्टाचार करने वाला इंडिय अलाइंस है, दूसरी और तेईस साल मुख्यमंत्री और प्रदानमंत्री रहने के बावजुद भी 25 पैसे का जिस पर आरोप नहीं लगा, ऐसे नरेंद्र मोदी है, एक और घर्मी आते ही छुटी पर जाने वाला दल है, विद के साथ दिपावली मनाने वाले नरेंद्र मोदी है, एक और अपने बेटे, बेटी, बतीजे, बहुयों के लिए काम करने वाले रादनितिक दल है, दूसरी और देश के घरीब, मैला, किसान, युवा के लिए काम करने वाले नरेंद्र मोदी है, तो देश की जनता ने यह त मूदी के अर्थतंत्र को बढ़ाने वाला व्यक्ति चाहिए यह अर्थतंत्र को दुब ओने वाला ग्रूप ट्सक्राइब म्युनाइब देश की जनता ने राहूल जी फैसला कड़ कर रिया है देश की जनता नरेंद्र मोधी PC के साथ है और जो अपने कर चुना। 41 सीटे थी आपकी पिछली बार गडबंधन की इस बार आप नतीजे आने दीजिए आप चौक जाएगे वहीं से 400 होता है तो महराष्ट से आपको पूरी उमीद है कि 41 से पक्का हम देखें आंकडा 41 का 40 हो जाए या 42 हो जाए कि कमो बेस यही परिणाम रहेगा महर अधियाष्ट मध्यप्रदेश उत्राखन जम्मू कस्मीर दिल्ली गुजरात करना तक हम सत्त प्रतिसत रिपीट करें उत्तर प्रदेश हम 5 से 7 सीट की बड़ोतरी करें औरी सा हम सोला के असपास जा सकते हैं और सोला सोला और आसाम में भी 12 के उपर चले जाएंगे 12 भी हो सकती हैं बंगाल हम कम से कम 30 सीट जिते हैं पिछली बार आपने मुझसे 25 कहा था इंटर्व्यू में 30 यह तो हम जोड़कर अब निकाली सकते हैं कि कि कितना होगा 370 होगा की नहीं आपने सारे आखड़े दे दिए उदिशा में दोस्त दोस्त ना रहा आप लोग आप लोग मेरा सपष्ट मानना है कि ओरिशा विकास के मामड़े में पिछरता जा रहा है इसके साथ साथ ओरिशा की भासा ओरिशा की संस्कृति ओरिशा का पहनावा इसकी गरीमा पर भी गंबी रूप से चोट हो रही है और भारतिय जन्ता पाटी मानती है कि किसी भी राज्य की भासा संस्कृति के साथ खिलवाड नहीं होना चाहिए हर राज्य का विकास अपनी संभावनाओं की सबसे ज़्यादा संभावनाओं का दोहन करते होना चाहिए जो रिशा में नहीं हो रहा है इसलिए हमने निड़े किया है कि हम अलग लड़ेंगे मुझे पूरा विश्वास है कि इस बार औरिस्ता की जन्ता मोदी जी के नेत्रूत में भारती जन्ता पाटी को असिरवाद देगे आपने बड़ा नंबर दिया लोकसभा चुनाओं के लिए राजी सभा की चुनाओं को आप कैसे देख रहे हैं देखिए इसका एसेस्मेंट अभी चुनाओं की काफी देर है प्रत्यासियों की घोस्तना दोनों और से बहुत लेट हुई है मेरा एक ही दोरा हुआ है अब चुनाओं जी उत्तर प्रदेश में आपने अभी कहा कि आप सीटे बढ़ाएंगे पिछली बार की तरफ से उत्तर प्रदेश में सीटे बढ़ाए मतलब अगर सब कुछ अच्छा रहा तो असी की असी हो सकती है अरे तो बहुत ही बड़ा बने बयान है आपका रिकॉर दो हजार चौदा कबरेख होगा जी सब कुछ अच्छा रहा तो असी की असी भी जीत सकते हैं इसका मतलब आप अखिलेश को कन्नौज में हराएंगे अखिलेश जी को डिम्पिल को महनपूरी में हराएंगे उनकी पूरी फैमली फिरोजाबाद आजमगर्ण संभावना का ह है कि हम असी की असी कर सकते हैं हमारी सीटों की बढ़तरी होना निश्ची थी राहूल गांधी और प्रियंका गांधी जी का कभी हां कभी ना कभी लड़ रहे हैं कभी नहीं लड़ रहे हैं अभी कुछ सुनने में आ रहा है कि शायद अब नहीं लड़ रहे हैं इसको कैसे अगर नहीं लड़ना ता तो इतने समझ तक सीट क्यों पेंडिंग रखी किसी कारेकरता को दे देते तो कम से कम वो जनसंपर्ख तो कर सकता था एक कंफ्यूजन जो है कहीं ने कहीं लैक औप सेल कॉंट्विडंस को दिखाता है अमिजी अभी हम लोग कुछ दिन बिहार में थे तो वहां पर यह देखा गया है कि जो आप जो तेजस्वी और जो गडबंधन साथ में इनके साथ लड़ रहा है वो इस बार आपकी कुछ है कि आप रिपीट करेंगे जुस्तरे का जी में साउथ इंडिया में एक बार चलते हैं इस बार आप लोगों ने वहां बहुत समय बिताया प्रधान मंत्री ने वहां बहुत दोरे किये आपने बयान भी बड़े-बड़े दिये हैं तो साउथ इंडिया एक अगर पूरा सा हम बहुत अच्छा चुनाव लड़े हैं जी खाता तो निश्ची तुरुप से खुलेगा परन्तु सीटों का अनुमान लगाना वहां इसलिए दिक्कत है कि बड़ी कांटे की तक्कर हुए पर दोनों दोनों प्रदेशों में टामिलाडू में भी खुलेगा करेला में और तिलंगाना और अंधर को कैसे दिखते हैं अब अंधर प्रदेश में हमारा एलाइंस हैं बहुत अच्छा चुनाव लड़ रहे हैं अभी शुरुवात है और तिलंगाना में तो हम लोग सबाए में बहुत अच्छा परफोर्मस करने हमारी अब तक की हाइस सीट हम वहां से अब जी एक सवाल और इस चुनाओ के पहले दो सीम जो है अरेस्ट हुए है केजरिवाल जी अरेस्ट हुए वो तो अभी भी मुख्यमंत्री है एमन सोरें जी अंदर है तो आज सुप्रीम कोट ने एडी से टाइमिंग आफ अरेस्ट पर क्वेस्टन उठाया है तो इसको आ जमन में अगर आये होते तो चुनाओके छे मेहना पहले रेस्ट हो जाते बहुत पार समंस दिया घया है वो आये ही नहीं है अब उनकी धर्मपत्नी सुनीता केजरिवाल जी कह रही है कि उनको इंसुलन नहीं दिया जा रहा है वहाँ पे उनको ठीक से रखा नहीं जा रहा है यह उनको मारने की साजिश है देखो भईया तिहार जेल दिल्ली सरकार के अंतरगत आता है जिसके मुख्यमंत्री केजरिवा को सब्सक्राइब करते हैं जरा भी नहीं है प्रीजन सीधा दिल्ली सरकार को प्यार करते हैं तो इसमें आपका कोई वह कोई सवाल नहीं पेदा होता है् आप लोग रहे हैं यो लोग mm की बात कर रहे हैं कि अगर आप किया यह कर पाएंगे वन नेर्फ मैं पहले एक बात स्पाष्ट करेंगा नाहिए रहूल गांदी जी जो बोलते हैं वो सोच विचारकर नहीं बोलते हैं अगर हम EVM के कारण जितते हैं तो तिलंगाना में क्यूं हारे तमिलनाड में क्यूं हारे किरल में सालों से क्यूं हारे हैं हिमाचल में क्यूं हारे बंगाल में क्यूं हारे या तो राहूल गांदी ने सपस्ट करना चाहिए कि EVM से आये नतिजों में हम जितते हैं तो भी सपत दूस्ट द्राथ नहीं लेंगे जित्ते हैं तो नए कपड़े पैंट कर सपत ले लेते हैं हारते हैं थीम पर थीक रहा फोड़ते कीज प्रकार की राद दूती devam जित्ते हो तब E.M. सही है जब हारते हो तो E.M. नका रहा है क्या देश की जनता इसको समत्ती है मगर मुझे तो आश्चरे हो रहा है इतनी बड़ी पार्टी अपने नेता के एडवाइजर क्यों नहीं बदलती है मैं दूर से देखता हूं मुझे आश्चरे होता है खेर छोड़िये वह उनकी पार्टी का सवाल है वन नेशन वन इलेक्शन हमारा संकल्प पत्र का मुद्दा है और हम उसको जमिन पर उताने का पूरा प्रयास करेंगे अगला चुनाव दो हजार उनतेस वन नेशन वन इलेक अमिजी थोड़ा हटते हैं कुछ अंतराश्री मुद्दो पर भी बात करते हैं वाशिंग्टन पोस्ट पर एक आटिकल आया है उसमें जो है उन्होंने कहा है कि रो जो हमारी इंटेलिजेंस एजिंसी रो प्लॉट कर रही थी कुछ टर्रिस को यूएस में मारने का वहां प प्रकार है कि इसका पहले कैनेडा में भी आपको पता है इस प्रकार के रिपोर्ट के आधार पर इतनी गंभीरता से मीडिया के रिपोर्ट के आधार पर नहीं सूरना चाहिए अगर कोई कॉंक्रीट आरोफ है तो इसका जवाब देगी अगर कोई सरकार डिप्लोमेटिक मे तुम इसका जवाब देंगे कैनेडा में निजर के मर्डर पे भी ये बात हुई थी कि जो है ऐसे आरोप मीडिया में लगने से मैं नहीं मनता को गंबीर सवाल खड़े होती है इसी से जड़ा हुआ एक और रिपोर्ट आई थी वो गाडियन पब्लिकेशन में थी उसमें था क पाकिस्तान में 20 टेरुरिस्ट को जो है इंडिया इंडिया ने फिर रोग की बात ती उस्कुछ लोगों को इस्तेमाल करके वहाँ पर उनको मारा टेरुरिस्ट को वहाँ पर मारा पाकिस्तान सॉइल में इसको आप क्या कहेंगे देखे किसने मारा ये तो डूणने का सवाल है प्रणतु मैं एतना निश्चित रूप से मानता हूं कि ये तो एक्सपोस होई गया कि पाकिस्तान की स्वाईल पर भारत में अतंग फिलाने वाले लोग थे प्रधान मंत्री जी भी कह रहे हैं आपके काफी वरिष नेता भी कह रहे हैं कि अब ये भारत वो भारत नहीं रहा जो कि खड़ा होके साइट से तमाशा देखेगा ये भारत वो है जो घर में घुस कर मारता है इस पर आपका क्या बचाए निश्चित रूप से सर्जीकल स्ट तमाम आर्टिकल आ रहे हैं जो कि भारत में इलेक्टोरल अटोक्रसी ताना शाही तमाम तरह की बाते करते हैं इसको आप कैसे देखते हैं क्या कोई इसमें ये इलेक्शन के समय में ये जो बार-बार तीन-चार पिछले तीन-चार मेहनों में आता है इसमें कोई आप साजि तीनों दुनिया में सबसे ज़्यादा ट्रांसपरेंट है सबसे ज़्यादा विश्वस्ति है अभी जी कश्मीर पर एक सवाल क्या काश्मीर पर बीजेपी कश्मीर में चुनाव लड़ेगी आप ने कहा है कि आप आप वहां पर आवाम का दिल जीतना चाहते हैं तो यह सीधा सवाल है इसका क्या जवाब देंगे अभी पार्टी ने ताई नहीं किया है पार्टी ताई करेगी परन्तों जम्मू में परंपरागत रुप से लड़ते ही रहें कॉंग्रेस एक बात और कह रही है कि यह इसको लोकतंत्र की हत्या का वो दे रही है कह रही है कि मुकेश दल निर्विरोज जो है चुन लिए गए सूरत से अभी इन दौर में भी ऐसा हुआ है देखिए इस देश में 37 लोग निर्विरोज चुने गए और उसमें से सबसे ज़्यादा कॉंग्रेस के चुने गए तब तो कॉंग्रेस ने ऐसा नहीं कहा हर पार्टी ने अपने अच्छ सेbon को टिकीट देना चाहिए अब कॉंग्रेस पार्की जबरजस्ती इनके कारस्टम को टिकेट देती है कारेकार्स हार देखकर मैदान् से भाग जाता है इसमें बाति पार्टी क्या कर सकती है इनके उमेद्वारों को टिकाने का काम हमारा नहीं है उनका है अभी एक बुद्दा और आज उठा है जो है जो है कि कैनेडा के प्रधान मंत्री जस्टिन टूडो एक भारत विरोधी सभा अटेंड कर रहे थे जहां खालिस्तान के नारे लगे प्रो खालिस्तान नारे लगे वहां पे प्रधान मंत्री और कुछ कैबनेट मिनिस्टर्स के जो है पोस्टर लगे जिसको कि कहा यह वांटेड हैं इसको इसको आप कैसे देखते हैं इसके क्या भारत सरकार ने वहां के रागदूत को आज समन किया था जी और उनसे एक्स्प्लिनिशन भी मांगा गया है नाराजगी भी हमारी व्यक्त किये हैं तो इस पर और कोई कारवाही कि अभी इसका जवाब आने के बाद आगे बात होगी हमिजी आप इतना दौर कर रहे हैं आप आज तीन अलग अलग प्रदेशों से यहां आएं उसके बाद आपने आप तब छोटे स्थर पर काम करता था तो अभी दिष्एघ के होते हैं घृशब के घृज्ड के अप ओड должно लिए आप जाने जाते हैं आप सोब आते हैं कि नहीं मैं कभी नेगेटिव सोच के साथ काम नहीं करता मैं मेरी पार्टी को जिताने के लिए काम करता हूं हां जी आप हमारे संग जुड़े, आपने हमारे सवालों का जवाब दिया, साबर मती तक तक आप आए और यहाँ पे आपने हमसे बात्चीत की, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद रहों जी